दोस्तों मैं आज बटर गार्लिक पराटा बना रही हूं दो कप मैदा लिया मेने और थोड़ा सा नमक थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसको एक सॉफ्ट डोव बना लेंगे अच्छी तरस इसको सॉफ्ट बनाना है उपर से इसको थोड़ा सा तेल लगा कर एक पंदरा मिनिट के लिए रख देंगे साइड में हम पर मैंने दो टेबल स्पून बटर लिया है और एक टेबल स्पून बारी कटी हुई लसून और धन्यापता इसको साथ में डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कर दो कर दो अब थोड़ा सा देल लगाकर इसका पराटा बना लेंगे एकदम पतला बेलना है इसको आटे को एकदम पतला सा बेल कर अपर से इसको बटर और लेसुम का मिक्सचर लगा लेंगे अची तरह से और इस तरह से रोल करेंगे या फिर आपको जैसा आप बनाते हो ऐसा बना सकते हैं मुझे ऐसा अच्छा लगता है तो मैं ऐसा ही बनाती हूं थोड़ा सा इसको हलका सा टैप करके पतला बना देंगे हलका सा टैप करके और लोग फ्लेम पर इसको पकाएंगे शेक करेंगे अपर से गार्लिक बट्टर कर थोड़ा साथ लगा लेंगे दोस्तों आज की मेरी रिसिप्या अगर पसंद आती है तो आपको एक लाइक दें कमेंट करके बता है और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू